नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी? उम्मीद आप सब लोग काफ़ी अच्छे होंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोग सिर्फ और सिर्फ बात करने वाले हैं भैया यस बैंक के शेयर के बारे में। तो दोस्तों आज आप लोगों ने देखी भैया तूफानी तेजी यस बैंक के अंदर। काफ़ी दिनों से दोस्तों यस बैंक का शेयर हमारा गिर रहा था, बट दोस्तों फाइनली आज तेजी आई। तो क्या इसका रीज़न है दोस्तों, और अभी आपको इसमें बने रहना चाहिए या फिर सेल करना चाहिए, या फिर अभी इसमें और खरीदारी का मौका है या नहीं, सारे क्वेश्चंस के यार मैं आपको आंसर करने वाला हूं इसी वीडियो के अंदर। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट होने से पहले एक लाइक बटन दबा देना यस बैंक के शेयर होल्डर्स। तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं भैया चौदह परसेंट की तेजी आई वो चार्ट के माध्यम से। तो दोस्तों देख सकते हो यस बैंक, मैंने आपके सामने स्क्रीन पे क्या लगा रखा है, यस बैंक। तो दोस्तों सबसे पहले तो आप लोग मेरा एक स्टॉप लॉस फॉलो कर लो भैया फॉर लॉन्ग टर्म। जितने भी लोग भैया स्टॉप लॉस मांग रहे हैं फॉर लॉन्ग टर्म, दोस्तों आपका स्टॉप लॉस रहना चाहिए इसके नीचे, जो कि लगभग है पंद्रह रुपये बीस पैसे के आसपास। तो दोस्तों अगर आप लोग यस बैंक को लॉन्ग टर्म होल्ड करना चाहते हो और मेरा स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस मेंटेन करते हो तो भाई आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। पंद्रह रुपये बीस पैसे का दोस्तों ये स्टॉप लॉस है, इसको बनाए रखना यस बैंक के अंदर फॉर लॉन्ग टर्म, ठीक है। अब दोस्तों तेजी आने का रीजन समझो पहले तो। मैं आपके सामने देखो एक लाइन ड्रॉ कर देता हूं जिससे आपको थोड़ा सा यार आसानी मिले। देखो दोस्तों ये लाइन बनाई है लगभग सत्रह रुपये के आसपास ही बनी है, सत्रह से अठारह का लेवल। तो आप लोग ध्यान से देखो कि दोस्तों ये इसका सपोर्ट का काम है, पहला, दूसरा और तीसरा। तो दोस्तों स्टॉक को यहां से तो तेजी जा देनी थी, क्योंकि देखो इतनी बड़ी मूवमेंट आई है तो यार रिटेस्ट तो करेगा ना लेवल। तो अब यस बैंक ने एक तेजी दिखा दी। अब दोस्तों यस बैंक क्या कर सकता है, इसका एक लेवल है ये वाला अट्ठारह रुपये पचास पैसे। अगर ये यहाँ तक गिरता है और आप लोगों को इसके आसपास मिल जाता है भैया अठारह से लेकर अठारह पचास, तो बिल्कुल भी दोस्तों घबराना नहीं है, बाय करके चलना है। क्योंकि दोस्तों देखो जब आप लोग इसको मंथली चार्ट पे जाओगे ना, यस बैंक को थोड़ा जूम करो तो एक चीज़ इंटरेस्टिंग देखोगे कि जो इसका ये वाला लेवल है, जहाँ तक कि भैया टारगेट सब लोग दे रहे हैं टेक्निकल के हिसाब से दोस्तों छब्बीस रुपये के आसपास, इसको यहाँ तक तो अभी जाना पड़ेगा। बट उसके लिए दोस्तों इसको रिटेस्ट जो है ये इस कैंडल के ऊपर ही सस्टेन करना पड़ेगा, जो कि हमारी लगभग है ये वाली कैंडल देख सकते हो आप सभी सत्रह रुपये अस्सी पैसे के ऊपर। तो इसका देखो दोस्तों ज़्यादा कोई दिमाग नहीं मारना, मैं आपको सिंपल लैंग्वेज में समझा देता हूँ। ये एक ब्रेकआउट हुआ है, देखो ये वाला लेवल भी दोस्तों एक रेसिस्टेंस इसने काटा है, जो कि लगभग इसका ये वाला उन्नीस रुपये साठ पैसे के आसपास। तो दोस्तों अब स्टॉक आपको अगेन भाई तेजी दिखा सकता है कल के ट्रेडिंग सेशन में। जो पहला टारगेट हो सकता है दोस्तों वो अगेन हो सकता है भैया इक्कीस रुपये तक का। तो दोस्तों बाय बात करें कि यस बैंक में अभी पॉजिटिव साइन है या नहीं, तो दोस्तों बिल्कुल बाय करके चल सकते हैं यार। शॉर्ट टर्म वाले एक स्टॉप लॉस यहाँ का मेंटेन कर लेना अठारह रुपये बीस पैसे का, लॉन्ग टर्म वालों का मैंने स्टॉप लॉस बता दिया। और दोस्तों स्टॉक की जो तेजी है वो आराम से भैया आपको इक्कीस रुपये से लेकर बाईस रुपये तक देखने को मिल सकती है। अब दोस्तों एक हम बना देते हैं एक ट्रेंड लाइन, जो कि थोड़ा सा आपको थोड़ी और हेल्प कर सकता है, जिससे हम लोग टारगेट निकालने का काम करते हैं। दोस्तों ये रहा हमारा भैया एक ट्रेडिंग ट्रेंडिंग लाइन, सॉरी। तो दोस्तों ध्यान से देखो, अगर आप लोग देख पा रहे होगे कि भाई ये जो आ रही है ये लगभग आ रही है बीस रुपये के आसपास। तो दोस्तों अभी उन्नीस रुपये साठ पैसे के ऊपर ब्रेकआउट हुआ है, बीस रुपये के ऊपर कल क्लोजिंग देता है तो हमारे टारगेट भाई इक्कीस और बाईस रुपये तक के ओपन हो जाएंगे। तो इस वाले लेवल पे थोड़ा नज़र बना के रखें, इसके ऊपर निकलता है तो बड़ा ब्रेकआउट होगा, जो कि आपको भाई स्टॉक अगेन जाता हुआ दिख सकता है इक्कीस से बाईस का लेवल। तो ये वाला लेवल भाई एक बार प्रॉफिट बुक कर लेना या स्टॉप लॉस को ट्रेल करते हुए चलना। अब दोस्तों ये बात हो गई हमारे यस बैंक की। अब बात कर लेते हैं दोस्तों कंपनी के फंडामेंटल की, जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग नज़र आ रहा है। तो दोस्तों नेट प्रॉफिट ना कंपनी ने जो लगातार घाटे करे, उसके बाद भाई आपको सभी को पता होगा कि एक शानदार प्रॉफिट यहाँ पर देखो, लॉस के बाद कंपनी ने प्रॉफिट बनाया, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। तो ये इसके लिए भाई पॉजिटिव साइन है थोड़ा सा। अब बात कर लेते हैं दोस्तों शेयर होल्डिंग पैटर्न। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न देखो अभी भी दोस्तों अगर आप लोग देख पा रहे होंगे, पब्लिक के पास अड़तीस परसेंट का स्टेक है, पब्लिक से माल छीना गया है यहाँ पर। तो ये देख सकते हो भाई, ये थोड़ा सा पॉजिटिव इंडिकेशन दे रहा है यहाँ पर हमें यस बैंक का शेयर। तो ये थी दोस्तों इसकी फंडामेंटल हमारी यस बैंक की। और बात कर लेते हैं स्ट्रेंथ की, तो दोस्तों बिल्कुल स्ट्रेंथ है यस बैंक के शेयर के अंदर, बने रहे इसके अंदर, अभी कोई पैनिक नहीं करना, बेचना नहीं है, बढ़िया स्टॉक है, एक्यूमुलेट भी कर सकते हो और एवरेज भी कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों यस बैंक की वीडियो आपको काफी पसंद आई होगी। तो दोस्तों अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आए हो, ऐसी धमाकेदार वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो पसंद आती है वीडियो को लाइक करो। Thank you, जय हिंद।